Hi hello guys welcome back to my channel Tanvi creative channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो शेयर करने वाली हूँ, वो भी है टिप्स एंड ट्रिक्स के। तो गाइस पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप करके देखोगे ना तो कोई सा भी टिप्स आप मिस कर सकते हो और क्या पता आपका लिए बहुत ज़्यादा काम का भी हो। तो देखिए मेरा वीडियो।
तो चलो स्टार्ट करते हैं tip number one. Tip number one है वह है चूहों से लेके। तो आप सोच रहे होंगे यार चूहे आलू से थोड़ी मरेंगे। तो गैस पूरा वीडियो देखिएगा, आप वीडियो देखोगे ना जब भी तो आपको समझ में आएगा कि आपको क्या करना है। तो हमारे घर में सभी के घर में चूहे हो जाते हैं, ऐसे तो है नहीं कि हमारे घर में हुए हैं, तो सभी के घर में अक्सर हो जाते हैं। तो इस तरह की प्रॉब्लम होती है, जैसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पेपर है ना उन्हों भी कट कर देते हैं, न्यू न्यू कपड़े हमने एक बार भी नहीं पहने ना उन्हों को भी कट कर देते हैं और वो किसी को भी नहीं छोड़ते, वायर को भी नहीं छोड़ते। तो इस तरह की प्रॉब्लम होने लगती है और गुस्से में आके हम जो चूहे मारने वाली दवा रख देते हैं और चूहे मारने वाली दवा रख देते हैं तो वो मर जाते हैं कहीं कोने में जाके और सड़न पैदा करने लगते हैं और सड़न पैदा करने लगते हैं, फिर जाके हम कहीं मिलते हैं कोने में मरे हुए। तो इस तरह की प्रॉब्लम हम सभी को फेस करनी पड़ती है। तो आपको क्या करना है, इस तरह से आलू का छिलका निकाल लेना है और छिलके में डाल देना है खाने वाला आटा, गेहूँ का आटा मैंने इसमें डाला है और फिर इसमें डाल देना है डिटोल। तो डिटोल आप सभी को पता है कि हमारी चोट में इनों में काम आती है, लेकिन ये एक चूहे मारने में भी बहुत ही अच्छा सा वर्क करेगी। तो ये डिटोल एक एक ढक्कन के लबा डालनी है और इसमें आप सभी को पता है केमिकल होता है, तो इससे मरने वाले तो है नहीं, मरेंगे नहीं, लेकिन प्रॉब्लम उनके पेट में ज़रूर करेंगे। तो ये आटा इसमें डाले हैं ना, उसके लालच से ये इनको खा लेंगे और खा लेंगे ना तो उनके पेट में एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, पेट में दर्द होगा और दर्द होगा तो वो सोचेंगे यार यहाँ पे कुछ न कुछ खतरा है और खतरा जहाँ महसूस होता है वहाँ पे चूहे बिल्कुल भी टिकते नहीं हैं। तो इन्हों को आप रखिएगा गैस स्टोव के पास में या गैस सिलेंडर के पास में, जहाँ भी आपको चूहे सबसे ज़्यादा नज़र आते हैं वहाँ पे ये रख दीजिएगा और ये चूहे खाएंगे ना खाएंगे उसके बाद में उनके पेट में दर्द होएगा और दर्द होएगा तो वो चूहे मिनटों में छुमंतर हो जाएंगे। तो इस तरह से आप करिएगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको टिप जरूर पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है वो है चार्जर से लेके। तो चार्जर हम सभी यूज करते हैं, जाहिर सी बात है मोबाइल होगा तो चार्जर भी होगा, तो हम इसका यूज करते हैं। तो इसका आज हम बहुत ही अच्छा सा यूज करने वाले हैं और आप इसका यूज देख लोगे ना उसके बाद में आप चौंक जाने वाले भी हो और आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद भी आएगा, क्योंकि मैं एक से बढ़ के एक टिप्स आपके साथ शेयर करूँगी, क्या पता कौन सी टिप आपके काम आ जाए। तो गाइस पूरा वीडियो देखिएगा गाइस। तो आपको क्या करना है, इसकी वायर तो निकाल लेनी है और ऊपर का जो होता है ना उसको रख लेना है। तो उसका हम बहुत ही अच्छा सा यूज लेने वाले हैं। तो इसका यूज हम क्या लेने वाले हैं, स्टैंड के रूप में। जैसा महिलाओं का कभी-कभी मन क्या करता है, किचन में रहते हैं तो किचन में मोबाइल देखने का, कुछ इंपॉर्टेंट वीडियो देखने का मन करता है। तो आपको क्या करना है, इस तरह से चार्ज इसमें फंसा लेना है, दोनों प्लग के बीच में फंसा लेना है। उसके बीच में फंस जाएगा ना, बिल्कुल भी आपका फ़ोन गिरने पड़ने का डर नहीं रहेगा, क्योंकि इस तरह से हम स्लैब पे दीवार पे लगा के देखते हैं ना तो फिसल के गिर जाता है, फिसल फिसल के गिरता है ना हमारा फ़ोन, तो फ़ोन के पीछे का कैमरा ख़राब हो जाता है और हमारा फ़ोन की स्क्रीन ख़राब होने का भी डर होता है। तो इस तरह की प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली। आप इस तरीके से आप ये चार्जर का यूज ले सकते हो, ऊपर का है ना उसको यूज ले सकते हो, इसमें फंसा लीजिए और एक हमारा बहुत ही अच्छा सा स्टैंड का काम करेगा। तो इस तरह की आपको प्रॉब्लम आ रही हो तो इस तरह से देख लीजिएगा गाइस। उम्मीद करती हूँ आपको टिप पसंद ज़रूर आई होगी।
पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और कमेंट करके के साथ साथ आप लाइक भी कर दीजिएगा मेरे वीडियो को, क्योंकि इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो आपके साथ मैं शेयर करती रहती हूँ और आगे भी आपको बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो मिलने वाली है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा क्योंकि आप भूल जाओगे। तो अब है नेक्स्ट टिप है, वह है दवा से लेके। तो दवा अक्सर सभी सभी हम यूज़ करते हैं। कभी कभार हम क्या होता है कि ख़रीद के एक्स्ट्रा ला के रख लेते हैं, क्या पता कौन सी टाइम इमरजेंसी में हमारे काम आ जाए, इसलिए हम ला के रख लेते हैं और फिर बाद में हमें एक प्रॉब्लम ज़रूर फेस करनी पड़ती है। जैसे हम बच्चों को दवा दे देते हैं, बह के दवा आ जाती है, एक्सपायर डेट पर आ जाती है और ये हमारी एक्सपायर डेट है मिट जाती है और ऐसे भी हम हाथ लगाते रहते हैं ना तो जब भी ये मिट जाती है तो मिट जाती है तो कभी कभार क्या होता है कि हम बच्चों को दवा देना चाह रहे हैं, जैसे फीवर हो गया, जुकाम हो गई, तो फीवर होता है उसमें ज़्यादा परेशानी होती है, बच्चों को फीवर हो जाता है और फिर बाद में हम दवा देना चाह रहे हैं इमरजेंसी में, यानी हमें शाम के टाइम ही हो गया है बच्चों को और देना चाह रहे हैं और फिर ये एक्सपायर डेट मिट गई है, तो एक हम प्रॉब्लम से में फंस जाते हैं कि यार इसका क्या करें, ये दवा एक्सपायर हो गई या नहीं हो गई, इस तरह की प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ जाती है और हम हो जाते हैं बहुत ज़्यादा परेशान क्योंकि बच्चे को हुआ रहता है फीवर और फीवर हुआ रहता है तो हम सोचते हैं यार अब इसका कैसे हमें पता करें कि ये दवा ठीक है, एक्सपायर हो गई है या नहीं हो गई है। तो आपको इस तरह की प्रॉब्लम नहीं होने वाली। आपको क्या करना है, इस तरह से आपको सेलो टेप ले लेनी है वाइट वाली। तो इस तरह की टेप लगा के आप एक्सपायर डेट पे पेस्ट कर दीजिएगा, कट करके पेस्ट कर दीजिएगा। पेस्ट करके रखोगे ना तो आपकी जो दवा की एक्सपायर डेट है ना, चाहे आप इस पर कितने ही दवा बह के आए, जब भी वो ये ये मिटने वाली नहीं है क्योंकि टेप लगी हुई है और इस तरह से दवा बह के आए या हमारे गीले हाथ लगे हाथ लगे कुछ भी हो ना, जब भी इसकी एक्सपायर डेट नहीं हटने वाली, चाहे इस दवा ख़त्म भी हो जाएगी ना, जब तक भी इसकी एक्सपायर डेट नहीं मिटने वाली। तो इस तरह से आप भी टेप, एक सेलो टेप ले लीजिए, वाइट वाली टेप लगाइएगा तो ट्रांसपेरेंट वाली, ताकि हमें इस पर एक्सपायर डेट दिखती रहे। तो इस तरह से आप इस टेप को पेस्ट कर लीजिएगा और जब तक आप इस दवा को काम लोगे ना, जब तक ख़त्म भी हो जाएगी, जब तक भी ये टेप नहीं हटने वाली। तो इस तरीके से आप ये ज़रूर आजमा के देखिएगा। आजमा के क्या ये आप एक बार करके देखिएगा, आपको ये प्रॉब्लम फेस बिल्कुल भी नहीं करनी पड़ेगी। तो उम्मीद करती हूँ आपको टिप पसंद आई होगी, पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब है नेक्स्ट टिप है वह है किशमिश से लेके। तो किशमिश आप सभी को पता है, हम खा जैसे मीठी जो भी कोई स्वीट डिश बनाते हैं उसमें ये किशमिश सब कुछ यूज लेते हैं, ड्राई फ्रूट यूज लेते हैं, तो ड्राई फ्रूट में ही आता है। तो कभी कभी बार तो हमें ये ये नहीं है कि रेसिपी में ही काम आता है, कई दवा के रूप में भी काम आती है। तो जैसे हमारे पेट में एक एसिडिटी, जैसे हमारे छाती में जलन सी होने लगती है, एसिडिटी सी पैदा हो जाती है और इस तरह की प्रॉब्लम हमारे अक्सर होती रहती है और हम टेबलेट लेते रहते हैं। तो टेबलेट लेते हो ना, वो टेबलेट आप सभी को पता है उस टाइम वो तो सही कर देगी, लेकिन एक साइड इफेक्ट भी छोड़ती है, चाहे कुछ भी प्रॉब्लम हो हम दवा लेते हैं तो वो दवा साइड इफेक्ट ज़रूर छोड़ती है। तो आपको क्या करना है, इस तरह की प्रॉब्लम हो और वो जड़ से ख़त्म हो जाए तो आपको क्या करना है, आपको इस तरह से पाँच से दस किशमिश ले लेनी है और भरा गिलास पानी का ले लेना है और इसको भिगोने के लिए रख देना है रात भर के लिए।
तो रात भर के लिए इसको रखोगे तो ये अच्छे से अपना पूरा जो अरग होना होगा ना वो पानी में छोड़ देगी और रात भर रखने के बाद में सुबह आप इसके पानी को पी लीजिएगा और पानी को पी के और फिर बाद में ऊपर से आप इस चीज़ को किशमिश को खा लीजिएगा। तो आप सोच रहे होंगे यार हम यदि भूल गए हैं इमरजेंसी में हमें अभी ये पीना है, तो आपको क्या करना है, एक किशमिश है, एक गिलास पानी ले लीजिएगा और उस पानी में आप ये पाँच से दस के लगभग किशमिश डाल लीजिएगा और उसको बॉईल कर लीजिएगा। बॉईल करके और उस पानी को ठंडा होने के बाद में पीजिएगा और ऊपर से किशमिश खा लीजिएगा। तो ये प्रॉब्लम होगी तो बिल्कुल झटपट से ख़त्म हो जाने वाली है और लेकिन ज़्यादा अच्छा वर्क तो वही करेगी जो रात भर भिगो के आप छोड़ोगे। तो इस तरह की प्रॉब्लम हो तो आप ये ज़रूर कर लीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको टिप ज़रूर पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है वह है जूनों से लेके। जैसे हम बर्तन साफ़ करने में जूने सभी यूज करती हैं महिलाएँ, लेकिन हम कई बार क्या होता है कि बर्तन साफ़ कर लेते हैं लेकिन जूनों की तरफ हम ध्यान नहीं देते हैं कि यार जूने भी हमारे गंदे हो चुके हैं, क्योंकि गंदे बर्तन साफ़ करते हैं तो जूने ज़ाहिर सी बात है गंदे होंगे ही, इन्हों में खाने वाले पार्टिकल्स फंस जाते हैं और वो सड़ने लगते हैं इन जूनों के अंदर, और सड़ने लगते हैं तो हमारे जैसे गिलास हो कोई से भी बर्तन हो ना उनमें एक स्मेल से आने लगती है। जैसे हम पानी पीते रहते हैं गिलास में, तो गिलास में पानी पीते हैं वो साफ़ है गिलास, जब भी हम पीते हैं ना तो एक अजीब सी बैड स्मेल सी महसूस होती है। तो वो इसीलिए होती है क्योंकि हमारे जूने साफ़ नहीं होते हैं। जूनों को अच्छे से साफ़ करिए तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक गिलास पानी लेना है और इसमें आपको खाने वाला सोडा, नमक और थोड़ा सा डिटर्जेंट पाउडर डाल देना है। तो ये डाल के और इसको अच्छे से बॉईल होने देना है। बॉईल होने से क्या होगा कि इसके अंदर जो बैड स्मेल होगी ना वो रिमूव हो जाएगी। मीठा सोडा इसीलिए डालना है कि इसमें बैड स्मेल है जो रिमूव हो जाए, और डिटर्जेंट पाउडर इसीलिए डाला है कि इसके अंदर जो खाने वाले पार्टिकल्स है ना वो अच्छे से फूल के बाहर आ जाए, और फूल के बाहर आ जाएंगे तो आराम से ये जूने हमारे साफ़ हो जाएंगे, खुशबू सी भी आने लगेगी और नमक है वो भी साफ़ करने का ही एक काम करेगा। तो ये हमारे अच्छे से बॉईल हो गए हैं और इसको रख दे रही हूँ मैं सिंक में। तो इन्हों को तो अच्छे से जूनों को हम साफ़ कर लेंगे क्योंकि गरम-गरम पानी है। तो ये चम्मच यूज ले रही हूँ मैं और इन्हों को निकाल लूँगी साइड में। तो दो एक के साथ मैं दो काम करने वाले, किचन वाले कपड़े होते हैं ना हम यूज लेते हैं किचन में, वो भी साफ़ कर लेंगे। तो पहले तो हम जूनों को साफ़ कर लेंगे और फिर बाद में किचन के कपड़े भी साफ़ कर लेंगे। तो देखिएगा इस हमारे जूने बिल्कुल साफ़ हो गए, इसके अंदर के जो गंदगी होगी ना बिल्कुल हमारी साफ़ हो गई है। तो ये काम आपको पाँच दिन में ज़रूर कर लेना है, चार से पाँच दिन में ज़रूर कर लेना है, क्योंकि हमारे जूने साफ़ रहेंगे तो हमारे बर्तनों में भी बैड स्मेल नहीं आएगी। तो देखिएगा हमारे जूने भी साफ़ हो चुके हैं। और अब हम क्या कर रहे हैं, जो किचन के जो है ना कपड़े हैं वो यूज़ लेते हैं, वो को भी हम साथ ही साथ साफ़ कर देंगे उसी पानी में, क्योंकि उस पानी में हमने नमक, मीठा सोडा, डिटर्जेंट पाउडर ये सब कुछ डाला है तो गरम-गरम है तो बहुत ही अच्छे से कपड़े भी साफ़ हो जाएंगे। क्योंकि कपड़े हैं आप सभी को पता है स्लैब पे, हमारे किचन की स्लैब पे पड़ते हैं, चिकने हो गए या दूध के हो गए, कई चीज़ें हम साफ़ करते रहते हैं तो वो उनमें एक बैड स्मेल सी पैदा हो जाती है। ऐसे तो हम इन कपड़ों को धोते रहते हैं, धोते रहते हैं ना, उसके साथ भी क्या है कि ऐसे सादा हम साफ़ करते हैं तो बैड स्मेल निकलती नहीं है, क्योंकि दूध की हो गई ऐसी बैड स्मेल है ना इनमें बनी रहती है। तो एक बार आप इस तरह से इस ऐसे पानी में साफ़ कर लीजिए, बिल्कुल बैड स्मेल रिमूव हो जाएगी और आपके कपड़ों में बिल्कुल भी इस तरह की बैड स्मेल नहीं आएगी।
तो इस तरह से आप एक के साथ दो काम कर लीजिए, आपके कपड़े बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे। मैले कपड़े भी होंगे ना जो किचन के, वो भी बिल्कुल साफ़ हो जाने वाले हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको टिप भी ज़रूर पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है वो किचन के जो है ना गैस स्टोव से लेके है। किचन का हम गैस स्टोव यूज़ तो लेते हैं, इसका बर्नर है ना कभी कभार क्या होता है कि अच्छे से वर्क नहीं करता है, इसके छिद्र है ना कभी कभी जाम हो जाते हैं, पूरे छिद्र काम नहीं करते हैं। तो वो किस लिए नहीं करते हैं, इसमें एक कार्बन सा जमा हो जाता है, हम काम लेते रहते हैं तो इसमें कार्बन सा जमा हो जाता है। तो उसके लिए हम बहुत ही अच्छी सी टिप आपको बताने वाले हैं, वो भी है बिंदी से लेके। जैसे बिंदी हम माथे पे यूज करते हैं ना, उसको आज हम गैस बर्नर पे यूज करने वाले हैं। तो आप ये सुन के एक आपको अजीब सा ज़रूर लग रहा होगा, लेकिन आप ये पूरा वीडियो देख लोगे, ये आप एक बार करके देखोगे ना तो आपको ज़रूर विश्वास हो जाएगा कि ये ट्रिक ज़रूर काम करती ही करती है। तो मैं क्या करने वाली हूँ, ये बिंदिया है ना इस बर्नर पे लगा दे रही हूँ, इस बर्नर पे लगा दे रही हूँ। तो ज़्यादा तो नहीं लगाऊंगी, तीन से चार के लगभग ही लगाऊंगी, इतनी ही मैं लगाने वाली हूँ। और आपको ऐसे नहीं है कि बिंदी आपको इस तरह की मल्टी कलर की लेनी है, कौन सी भी ले लीजिए आप, रेड वाली हो पूरी या बिल्कुल सस्ती वाली हो, सस्ती वाली ऐसी भी पड़ी हो, आप यू नहीं ले रहे हो उस बिंदी को यू ले लीजिए और ये गैस बर्नर के चारों ओर इसको लगा दीजिए। तो ये क्या काम करेगी, ये बिंदी है ना जिसके ग्लू लगा रहता है, चिपकने का काम करती है ना, वो ही इस पर ये वर्क करने वाली है। तो ज़्यादा मैं नहीं लगाने वाली हूँ, मैं दो से चार के लगभग ही लगाऊंगी और एक दो मैंने निकाल लिए क्योंकि इतनी बिंदी की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है, तीन से चार के लगभग ही लगा लीजिएगा। और फिर हम क्या करेंगे, इस गैस स्टोव पे गैस स्टोव को जलाएंगे। तो जलाने से ये क्या वर्क करेगी, इसके जो बिंदी के ग्लू लगा हुआ है ना वो जलेगा, जलेगा तो इसके अंदर जो कार्बन होगा ना उसको बड़े आसानी से खींच लेगा। तो बहुत सारी बिंदियाँ हम इसमें नहीं लगाने वाले हैं, चार से पाँच के लगभग ही लगाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं लगाएंगे। अब मैं इस गैस बर्नर को जलाऊंगी, तो जलाऊंगी तो देख सकते हो गैस मेरे गैस बर्नर में पूरे छिद्र अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं, एक तरफ लोड नहीं निकल रही है। तो इस तरह की प्रॉब्लम आपके भी गैस बर्नर में हो रही है तो ये एक बार आप ये ज़रूर करके देखिएगा, ये एक जादुई काम करता है। इसके अंदर जो कार्बन है ना उसको अच्छे से खींच लेगा और खींच लेगा तो आपके गैस बर्नर अच्छे से काम करने लगेगा। तो इसको मैं एक बार उठा के देख रही हूँ चम्मच से, क्योंकि अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है, लेकिन ये करेगा ना तो उसके बाद में बहुत ही अच्छे से वर्क करेगी। बिंदी जलेगी ना पूरी जलेगी। तो दोबारा से मैं इसको जला रही हूँ तो पूरी बिंदी जल जानी चाहिए और उसके बाद में इन बिंदियों को हम हटा लेंगे और फिर बाद में इसको दोबारा से मैं जला के आपको दिखाऊंगी। आपका पूरा बर्नर काम करने लगा। इस तरह से बर्नर काम नहीं करता है ना तो हमारे वेस्ट हो जाती है गैस और फालतू के खर्चा बढ़ता है और अच्छे से लो पूरी तरफ से नहीं लगती है हमारे बर्तन में जो भी कुछ बना रहे हैं तो गैस वेस्ट तो होती है, आप सभी को पता है, और टाइम ज़्यादा लग जाता है खाना बनने में। तो इस तरह की प्रॉब्लम आपको ना हो। और अब आपको क्या करना है, इस तरह से बिंदी हमारी पूरा वर्क कर चुकी है। अभी बिंदियों को हम निकाल लेंगे, इस तरह से स्पून से निकाल लूँगी।
और फिर आपको दोबारा से मैं इसको जला के दिखाऊंगी कि हमारा गैस बर्नर अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो ये अभी इस पर हाथ मैं नहीं लगा रही हूँ, अभी इतना गर्म नहीं है क्योंकि थोड़ी देर ही हमने इसको जलाया, इतना गर्म है नहीं। तो हाथ से मैं टच करके देख रही हूँ, यदि आपका ज़्यादा गर्म हो जाए तो हाथ मत लगाइएगा, आप स्पून से ही काम लीजिएगा। तो इसकी बिंदियाँ मैंने हटा दिया, अब दोबारा से जला के दिखा रही हूँ। देखिएगा इस ये हमारा पूरा बर्नर अच्छे से जलने लगा, इसके पूरे छिद्र अच्छे से काम करने लगे हैं। तो एक बार आप ये ट्रिक ज़रूर आजमा के देखिएगा, आपका गैस बर्नर भी इस तरह से वर्क नहीं कर रहा होगा तो आप ये देखिएगा, ये टोटका करके देखिएगा, आपका गैस बर्नर बहुत ही अच्छे से वर्क करने लगेगा। आप ये एक बार करके देखोगे तो आपको ज़रूर विश्वास हो जाने वाला है। तो उम्मीद करती हूँ आपको टिप ज़रूर पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।
तो उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरा ये टिप्स एंड ट्रिक्स वाला वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं रोज़ ही डेली शाम के पाँच बजे वीडियो डालती हूँ। तो यदि आप फेसबुक पे देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हो और यूट्यूब पे देख रहे हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टिप्स एंड ट्रिक के साथ। तो बाय एंड टेक केयर।